2019 की कौशल श्राफ की बाईलाइन से कैरवन की रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट कोर्ट में भी विचाराधीन है। एक मुकदमा आपकी तरफ से किया गया है मानहानि का। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार डोभाल के बेटों की फर्जी कंपनियों का जाल, ये हिंदी में जो रिपोर्ट आई थी उसका शीर्षक है। इसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि आपके भाई विवेक वो केमैन आइलैंड में हेज फंड चलाते हैं और उसके बाद एक लंबा सिलसिला है कि किस तरीके से आप लोगों के व्यापारिक हित जुड़े हुए हैं और ये कैसे कन्फ्लिक्ट पैदा करता है। फिर आप कोर्ट में गए, क्या हुआ कोर्ट में? जयराम रमेश ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने भी कोर्ट में कुछ कहा, ज़रा ये प्रसंग बताइए।
तो 2019 की इलेक्शन से पहले वही वही मैंने कहा कि वायर के टाइम तक तो हमें इतना पता नहीं था कि देश के अंदर ऐसा भी कानून है और ऐसा भी है कि आप क्यों अगर आप सही पर हैं तो आपको जब लोग आप पे आरोप लगाते हैं तो आपको ना उनको एक सबक सिखाना चाहिए, ठीक है।
सबक सिखाना।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि ऐसे कोई भी कुछ बोल दे और आप शरीफ हैं, आप कुछ नहीं बोलेंगे तो आपका केस बाय डिफ़ॉल्ट चला जाएगा। आप चुप रहेंगे, आप बोलेंगे यार आपके आदमी के मुंह क्यों लगना, जब उस बात में कोई सच्चाई नहीं है, हमें कौन क्या चाहिए एक्सप्लेनेशन। लेकिन वो गलत चीज़ है। और जो अभी राहुल गांधी जी के साथ हुआ, मैं बहुत खुश हूँ ये हुआ, क्योंकि अगर हमें ये बात पता होती दो हज़ार चौदह सोलह सत्रह में जब उन्होंने वायर वाला किया था तो उस वक्त हमको हम भी उस जर्नलिस्ट को कोर्ट लेके जाते, पर चलिए वो बात गई। पर 2019 तक हम थोड़े से ज़्यादा और नॉलेजेबल हो गए थे। तो जब इन्होंने कैरावन वालों ने ये आरोप लगाया जिसका कोई सर पैर आधार नहीं, मतलब ये तो उससे भी ख़राब जॉब था जो वायर वालों ने किया, क्योंकि इन्होंने बहुत अपना रिसर्च विसर्च किया और उसके आधार पर जयराम रमेश जी जो एक कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता थे और इम्पोर्टेंट लीडर है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और उन्होंने ये आरोप लगा दिया कि साहब मेरे भाई का बिजनेस है और वो डीमोनेटाइजेशन का पैसा है, नोटबंदी का पैसा है, ऐसे का।
नोटबंदी के तेरह दिनों बाद पंजीकृत की गई कंपनी,
हाँ मतलब अगर समय हो तो मैं उसको एनीवे, बट उसका सब्सटेंस ये है कि क्या हुआ। हमने कहा ठीक है, हमने एक क्रिमिनल, सिविल नहीं, क्रिमिनल डेफेमेशन फाइल किया। हमने कहा हमें आपसे कोई पैसा नहीं चाहिए, हम आपको जेल में देखना चाहते हैं। और मेरे भाई ने कहा कि मैं ऐसा है, उसने कोर्ट में जाकर दो, अब जिस दिन से 2000 से उसने अपनी नौकरी शुरू करी उस दिन से उसने अपनी हर दिन की सैलरी स्लिप और इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर दिया। और उसने कहा कोर्ट में कि अब मैं खड़ा हूं, आप मुझसे जो सवाल पूछना चाहते हैं। डेढ़ साल तक उसकी उसका क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ, कोर्ट में सवाल पूछे गए, उनके वकीलों ने पूछा, ये जो ये जो उनके डिफेंस वाले, हमने तो क्रिमिनल डेफेमेशन किया ये जयराम रमेश साहब के उनके।
किनके वकीलों ने?
उसके बाद जब उसका पूरा का पूरा क्रॉस एग्जामिनेशन हो गया और हमने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए, तो उनकी बारी आई जयराम रमेश साहब की। हमने कहा अब उनके कोर्ट में बुलाया, हम उनसे सवाल पूछेंगे। उस समय जयराम रमेश साहब ने कहा कि साहब बहुत गलत हो गया, हमसे तो गलती हो गई, हम कोर्ट में आएंगे तो आप हमसे सवाल पूछें, हमारे कोई आधार नहीं है, तो हम इसको हमसे रफा दफा कर दिया। मैंने कहा रफा दफा का क्या मतलब है यार?
ये उन्होंने आपसे क्या फोन पे कहा, मुलाकात हुई,
नहीं, मतलब उन्होंने हमारे अपने चैनल से कहा, हमने कहा हम एक ही तरह से मानेंगे, आप इसकी एक सार्वजनिक अपॉलोजी दीजिए, आपको सबके सामने बोलना पड़ेगा और आपको अपनी कांग्रेस की वेबसाइट से ये सब हटाना पड़ेगा कि आपने गलती करी और आप इसके लिए माफ़ी है। और उसके बाद उन्होंने सार्वजनिक अपॉलोजी टेंडर करी एक डेढ़ साल के अंदर, मतलब उनका क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं शुरू हुआ, क्योंकि अगर उनका क्रॉस एग्जामिनेशन शुरू होता तो फिर हम भी इसको उसके एंड तक लेके जाते हैं कि कहाँ तक है इसको। तो पॉइंट बीइंग कि अगर आप वो मैगजीन के साथ चल रहा है, क्योंकि मैगजीन का मैगजीन का साथ I guess वो मुकदमा चलेगा और वो जब तक वो उनका टेक्निकल सबमिशन है कि साहब हमने तो कोई हमने तो सिर्फ हम हम हमने हर स्टेटमेंट के पीछे अंग्रेजी में ये लिख दिया कि हमको ऐसा पता था, ये है कि हमने ये हमें ये हम कोई चार्ज नहीं कर रहे।
और मैगजीन के साथ मुकदमा चल रहा है अभी
अगर वो आर्टिकल भी आप पढ़ें तो उसमें कोई चार्ज थोड़ी है, उसमें भी इन्होंने उन्होंने कहा साहब इनके भाई ने, मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, उन्होंने कहा कि इनके भाई साहब ने नवंबर 2016 में अपना हेज फंड शुरू किया 21 नवंबर को, और 15 नवंबर को मोदी साहब ने डीमोनेटाइजेशन किया। अब मैं गेट द डेट्स रॉन्ग, इसलिए 8 नवंबर, हाँ तो 8 नवंबर और 21 नवंबर, ठीक है।
8 नवंबर था।
अब हमने तो बस इतना ही कहा, अब आप इसमें इन्फरेंस कर लीजिए कि अगर 8 नवंबर को डीमोनेटाइजेशन हुआ और 21 नवंबर को हेज फंड हुआ तो आ, क्या ये संयोग है।
संयोग है कि प्रयोग है?
गलती जयराम रमेश जी ने करी, क्योंकि जयराम रमेश जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जैसे पॉलिटिशियन की तरह जाके बोल दिया कि साहब 8 नवंबर को ये हुआ, 21 नवंबर को ये हुआ, इसका मतलब सारा डीमोनेटाइजेशन का पैसा इंडिया में आ गया और इनके फंड की तरह, तो वो तो बिल्कुल क्लियर कट केस हो गया डेफेमेशन का। इनकी टेक्निकल डिफेंस हुई कि हमने ये सब कहा कहा। अब मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। <laughs> जब दुनिया के 85% हेज फंड केमन आइलैंड में ही रजिस्टर होते हैं, वो दुनिया की एक रजिस्टर है। हेज फंड बनाने के लिए एक फंड एक साल पहले एप्लीकेशन देता है कि मेरा भाई का अगर फंड 26 नवंबर 2021 को चला तो उसकी एप्लीकेशन 26 नवंबर 2020 को गई होगी, ठीक है। मेरे भाई ने 35 मिलियन टोटल फंड रेस किया, उसने एक पैसा हिंदुस्तान में ना रेस किया ना हिंदुस्तान में कभी आया, इन्वेस्ट भी नहीं किया। वो तो चाइना का फंड था, चाइना में और ताइवान में इन्वेस्ट करता था, ठीक है। ये सब इसने आर्टिकल ने कहीं नहीं लिखा, उसको पता भी नहीं होगा या उन्होंने रिसर्च भी नहीं की होगी। उन्होंने तो बस इतना लिखा कि 8 तारीख को हुआ और 21 तारीख को हुआ, इसका मतलब जरूर कोई यहाँ पर देखिए घोटाला है। तो उनका ये टेक्निकल डिफेंस होगा कोर्ट में कि साहब हमने तो दो फैक्ट्स किए, ये बात भी सही है कि उनका फंड 21 नवंबर को हुआ, ये बात भी फंड 8 नवंबर को है, लेकिन ये कोर्ट कोई में केस चल रहा है, देखते हैं ये कहाँ तक जाता है। पर जयराम रमेश जी ने अपनी गलती का एहसास रियलाइज किया कि साहब
एक इसमें इन्होंने ये भी लिखा कि केमन आइलैंड से 2017 के बाद भारत में प्रत्यक्ष पूंजी निवेश यकायक बढ़ गया।
साहब एक बात बताइए, अरे साहब एक बात बताइए, अगर 85% दुनिया की इंडस्ट्री केमन आइलैंड में है और इंडिया के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, तो वो केमन आइलैंड से नहीं आएगा तो कहाँ, कहीं अफ्रीका से आएगा?
पर वो पूरा केमन आइलैंड से लिखा।
अरे भाई, जहाँ के जहाँ जहाँ पर कंपनी रजिस्टर होती हैं, अगर आपने कहा कि हिंदुस्तान की 50% कंपनियाँ या 70% कंपनियाँ बम्बई स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर होती हैं, फिर आपने कहा कि साहब बम्बई से पैसा देश भर में जा रहा है, तो एक बात बताइए कि अगर बम्बई में कंपनियां रजिस्टर होती हैं तो कानपुर से आएगा क्या पैसा? वहीं से तो आएगा। इसमें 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 ऑड बात क्या है? और दुनिया में केमन आइलैंड में 85% of the hedge fund industry global registered है। तो इसका ये मतलब नहीं कि वो हेज फंड इंडस्ट्री सारी की सारी इल गॉटन मनी है या वो ब्लैक मनी है। तो ये तो वही मैंने कहा ना, बिल्कुल अनपढ़ गंवार जर्नलिज्म का उदाहरण है ये। ना आपने पढ़ा, ना आपने रिसर्च करी, ना आपने इन्वेस्टिगेट किया, ना आपको कुछ पता है। आप बस आ, हवा में फायर कर देते हैं, सोचते हैं शरीफ लोग हैं, उनको कुछ बोल दो, अगर हम इस पर कुछ जवाब नहीं देते, इलेक्शन खत्म हो गया, बात खत्म हो गई। हमने उस टाइम पर किया, चिपका तो चिपका, नहीं चिपका तो नहीं चिपका।